एक दिन सुबह सुबह सभी शिष्य बुद्ध के प्रवचन सुनने के लिए एक साथ बैठे हुए थे। कुछ देर बाद बुद्ध अपने साथ एक रस्सी लेकर आए। बुद्ध के हाथ में रस्सी देखकर सभी शिष्यों को हैरानी हुई। बुद्ध अपने आसन पर बैठे और उन्होंने रस्सी में एक के एक बाद तीन गांठ बाँध दी। इसके बाद उन्होंने शिष्यों से पूछा कि क्या ये वही रस्सी है जो गांठ बांधने से पहले थी? इस प्रश्न के जवाब में एक शिष्य ने कहा, हे महाराज, इसका उत्तर थोड़ा मुश्किल है। ये हमारे देखने के तरीके पर निर्भर करता है। एक तरह से तो रस्सी वही है, इसमें कोई बदलाव नहीं है। एक अन्य शिष्य ने कहा, अब इसमें तीन गांठें लगी हुई है जो कि पहले रस्सी में नहीं थी, इसे बदला हुआ भी कह सकते हैं। कुछ शिष्यों ने कहा कि वास्तव में मूल रूप से रस्सी वही है, लेकिन बदली हुई दिख रही है, लेकिन इसका मूल स्वरूप बदला नहीं है। शिष्यों की बात सुनकर बुद्ध ने कहा कि आप सही बोल रहे हो, अब मैं इन गांठों को खोल देता हूँ। ये बोलकर बुद्ध रस्सी के दोनों सिरों को खींचने लगे। बुद्ध ने पूछा कि क्या इस प्रकार रस्सी की गांठें खुल जाएगी? सभी शिष्यों ने कहा कि नहीं, ऐसा करने से तो गांठें और ज्यादा कस जाएँगी, इन्हें खोलना और मुश्किल हो जाएगा। बुद्ध ने कहा कि ठीक है, अब एक अंतिम प्रश्न, इन गांठों को खोलने के लिए हमें क्या करना होगा? शिष्यों ने कहा कि हमें इन गांठों को ध्यान से देखना होगा, जिससे हम जान सके कि इन्हें कैसे लगाया गया है। इसके बाद हम गांठें आसानी से खोल सकते हैं। बुद्ध इस जवाब से संतुष्ट हो गए और उन्होंने कहा कि ये सही बात है, हम परेशानी में फंसे रहते हैं और बिना कारण जाने ही उनका हल खोजने लगते हैं, जबकि हमें पहले समस्याओं के मूल को समझना चाहिए। जब समस्याएँ की वजह समझ आ जाएगी तो उन्हें सुलझाना बहुत ही आसान हो सकता है। एक समस्या का समाधान ढूँढने का सबसे बड़ा राज है उस समस्या को एक मौका दे और उनसे सीखने का संकल्प करना। ये एक प्रेरणाजनक विचार है जो आपको समस्याओं का समाधान ढूँढने में मदद करेगा। बुद्ध ने अपने शिष्यों को ऐसे विचार बताए। समस्याएँ मनुष्य के विकास के पाठिक है और समाधान उनकी प्रगति का दरवाजा। हर समस्या एक मौका है, एक अवसर है अपने साहस और सामर्थ्य को परखने का। कोई भी समस्या अपने समाधान के साथ ही पैदा होती है, इसलिए समाधान को खोजने में अपना समय और संपूर्ण ध्यान लगाएँ। बड़े सपनों को पूरा करने के लिए समस्याओं से भागना नहीं, उनका समाधान ढूंढना जरूरी है। जब समस्याएँ आपको तोड़ने की कोशिश करें तब आप समाधान का निर्माण करें। हर समस्या का समाधान आपके अंदर है। विश्वास रखें और अपनी प्रतिभा को प्रकट करें। समस्याओं के सामने हिम्मत से खड़े होने की क्षमता आपके विश्वास और संघर्ष का परिचारक है। समस्याएं आपको शक्तिमान बनाती हैं। उस समस्या को अपना बनाकर विजय प्राप्त करें। समस्याओं को एक नई दिशा देखने का मौका समझें और उन्हें अपने लक्ष्य तक पहुंचाने का साधन बनाएं। हर समस्या का समाधान आपके कार्य अनुभव से निकलता है। उन समस्याओं को अपनाकर स्वीकार करें और उन्हें अपने अनुभव से सुलझाएं। ये विचार आपको समस्याओं से निपटने और उनका समाधान ढूंढने में मदद करेगा। याद रखें, आपके अंदर शक्ति है और सामर्थ्य है जिससे आप समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। नमो बुद्धाय।